नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। आईटीआई एनसीवीटी के सीबीटी एग्ज़ाम दोस्तों अभी हो रहे हैं और अब तक जो एग्ज़ाम हुए हैं उनमें किन टॉपिक से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। यदि आपका पेपर अभी तक नहीं हुआ है सो इस कंप्लीट वीडियो को आप लास्ट तक देख लीजिए और इन टॉपिक को पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए ताकि आप पेपरों में अच्छे नंबर ला सकें। इन टॉपिक से सबसे ज़्यादा बार रिपीट हुआ है ये दोस्तों 8 अगस्त और 9 अगस्त को जो चार पेपर हुए थे मॉर्निंग और इवनिंग शिफ्ट में, वो पेपर के टॉपिक्स और क्वेश्चंस हैं। कुछ क्वेश्चन भी आपको मैं बताऊंगा जिनमें क्वेश्चन पूछे गए हैं तो वो भी क्वेश्चन आपको एज इट इज़ देखने को मिल जाएंगे। चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। हम इसी तरह की अपडेट न्यूज़ नोटिफिकेशन चैनल पर प्रोवाइड करवाते हैं। ये वीडियो अपने दोस्तों को फॉरवर्ड कर दीजिए ताकि वो भी इसे देख सकें और एग्ज़ाम से पहले वो भी अच्छे नंबरों से पास हो सकें। दोस्तों सबसे पहले तो बता दूं कि पूरा पेपर जो है वो निम्मी असाइनमेंट यानी निम्मी की जो pdf आपको दी हुई है उन्हीं में से आ रहा है। सो कंप्लीट निम्मी के pdf आपको पढ़ने हैं। जैसे सेकेंड ईयर के स्टूडेंट है तो दो pdf है आपके पास और उन दो pdf में से ही आ रहे हैं। दो pdf में भी आपको मैं क्लियर करवा दूं कि जो फोर्थ सेमेस्टर के नाम से pdf है ना, जिसमें Electronics वाला चैप्टर है, उसमें से इस बार कम क्वेश्चन आए हैं, इसलिए आप थोड़ा सा चाहे तो Electronics वाले को थोड़ा कम कर सकते हैं। जो ज़्यादा चीज़ें पूछी जा रही है वो पूछी जा रही है थर्ड सेमेस्टर की आपकी जो pdf है उसमें से आ रहा है। थर्ड सेमेस्टर pdf में जनरली मशीन वाले टॉपिक है। मशीन में भी ज़्यादातर डीसी मशीन के सबसे ज़्यादा आ रहे हैं, डीसी मोटर और जनरेटर के। हालांकि इसके अलावा थ्री फेज इंडक्शन मोटर के क्वेश्चन भी आए हैं। और जो फोर्थ सेम की pdf है उसमें एसी डीसी ड्राइव वाला जो है उसमें से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। सो आप इन चीज़ों की अच्छे से तैयारी कर लीजिए ताकि आपके जो 38 क्वेश्चन आएंगे थ्योरी के वो कवर हो जाए। एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के 25 क्वेश्चन का इस बारे में मैं आपको एक अलग से वीडियो दे चुका हूं, आप उसे देख लीजिए। उसमें मैंने बताया है कि एम्प्लॉयबिलिटी स्किल और इंजीनियरिंग ड्राइंग में क्या-क्या पूछा जा रहा है। चलिए अब कुछ मैं क्वेश्चन आपको दिखा देता हूं जो कि पूछे गए हैं। सो आप इन क्वेश्चन को ही पढ़कर जाएं क्योंकि आईटीआई में क्वेश्चन जो है वो रिपीट होते हैं। वैसे मैंने टॉप क्वेश्चन का वीडियो एक पहले भी दिया हुआ है, आप उसको भी अगर देख लेंगे तो, क्योंकि 9 अगस्त को जब एग्ज़ाम हुआ तो बच्चों ने यही बताया था कि आपने जो वीडियो बनाया है उन्हीं में से पूरा पेपर आया था। सो अच्छे से पढ़ें आप। आइए जो आज क्वेश्चन बच्चों ने हमें सेंड किए थे वो मैं आपको बता देता हूँ कि कौन-कौन से क्वेश्चन है और कैसे-कैसे उसमें पूछे जा रहे हैं। देखिए Electronics वाले में एक ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है, इलेक्ट्रॉनिक फैन रेगुलेटर में जो कंट्रोल सर्किट होता है उसमें कौन सा कंट्रोल उपकरण काम में लेते हैं। आपको इसका डी उत्तर करना है। ट्राइक जो है वहाँ पर अपन काम में लेते हैं कंट्रोल करने के लिए। और उसके बाद में देखिए आपका ये आया है कम्यूटेटर वाला आया था कि एक कम्यूटेटर जो है उस पर स्पार्किंग बहुत ज़्यादा हो रही है, कारण क्या है। देखो अगर कम्यूटेटर स्पार्किंग कर रहा है तो इसका ऑप्शन इन्होंने बताया हुआ है इनकरेक्ट ब्रुश पोजीशन, ब्रुशों की गलत स्थिति है। कैसे भाई? आर्मेचर रिएक्शन के कारण, आर्मेचर प्रतिक्रिया के कारण जो एमएनए होती है वो जीएनए से खिसक जाती है और इसमें फाई अंश, फाई अंश बोले तो थीटा डिग्री का कुछ अंतर आ जाता है, इसलिए ब्रुश एमएनए जीएनए दोनों एक नहीं होगी, तो जो कम्यूटेटर है वहाँ पर स्पार्किंग होगा। ये उत्तर आपको यहाँ सही करना है और अच्छे से दोस्तों इसे पढ़ जाना, यही क्वेश्चन आ रहे हैं और आईटीआई में जनरली क्वेश्चन रिपीट भी होते हैं, ये भी आपने देखा होगा। अब देखो एसी ड्राइव के ब्लॉक आरेख में एक्स से चिन्हित घटक का नाम क्या है। एसी ड्राइव का एक आपको दिया हुआ था और उसमें आपसे पूछा गया, तो ये डायग्राम शायद बच्चे ने पूरा सेंड नहीं किया। चलिए ये आप क्वेश्चन नंबर देख लीजिए और एसी डीसी ड्राइव में से इस क्वेश्चन को आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। देखो एसी डीसी ड्राइव वाले में एक्स से चिन्हित भाग का है क्या, तो मैं पूरा आपको सिस्टम ही बता दूं। सबसे पहले यहाँ पर एसी सप्लाई होती है, उसके बाद में यहाँ पर एक कन्वर्टर होता है, डायोड का निशान बना होगा रेक्टिफायर का, ये एसी को डीसी करेगा, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर एक्स का निशान लगाया हुआ है तो ये डीसी की बस बार है, एक्स का निशान यहाँ होगा, वो मैं बता दूं आपको क्योंकि वो क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है, मैंने करवाया भी है। डीसी की बस है, उसका उत्तर आप याद रखना। उसके बाद में यहाँ आपको इन्वर्टर शो होगा जो डीसी को एसी करेगा और फिर यहाँ पर आपको एसी की मोटर शो होगी। ये पूरा एसी डीसी ड्राइव का वो पैनल है। एक्स जो है वो इस बीच वाले भाग में यहाँ लिखा हुआ है डीसी बस, उसका उत्तर कर देना, ठीक है। वैसे आप चाहो तो मिलान कर लेना। 110 नंबर क्वेश्चन है एसी डीसी ड्राइव में, जो आपको फोर्थ सेमेस्टर की पुरानी pdf है उसमें मिल जाएगा। नई pdf में तो क्वेश्चन नंबर थोड़े चेंज हो गए हैं, ठीक है। नई भी आ चुकी है निमी की pdf और आई होप कि आपने वो भी डाउनलोड कर ली होगी। अब देखो दोस्तों जितने भी क्वेश्चन बचे हुए ना वो सारे के सारे डीसी मोटर जनरेटरों में से ही है। देखो आप यहाँ पर कि डीसी जनरेटर का नाम क्या है यदि उसका फील्ड आर्मेचर के समांतर में जुड़ा हुआ है। सिंपल सी बात है, एक ही फील्ड वाइंडिंग है और वो भी आर्मेचर के समांतर में है तो शंट जनरेटर हो गया। अगर श्रेणी क्रम में होता तो सीरीज जनरेटर है।
और जुड़ा हुआ ही नहीं होता तो सेल्फ एक्साइटेड है, और एक फील्ड सीरीज में और एक समांतर में होता तो कंपाउंड जनरेटर हो जाता। सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन अच्छे से पढ़ लेना क्योंकि ये रिपीट हो रहे हैं क्वेश्चन। उसके बाद में देखो इंडक्शन मोटर वाला आया, स्टार्टर की वाइंडिंग की शॉर्ट और ओपन जांच करनी है। देखो ये थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है क्वेश्चन, स्टार्टर नहीं है, एक्चुअल में स्टेटर का पूछ रहा है ये। एसी जो स्टेटर है उसके लिए आंतरिक ग्राउलर काम में लिया जाता है, और डीसी का जो आर्मेचर होता है उसके लिए बाहरी ग्राउलर अपन काम में लेते हैं। डीसी आर्मेचर के लिए आपको सी उत्तर करना है। अभी तो ए उत्तर है इस क्वेश्चन का, तो ये एज इट इज़ अगर आ जाए तो आपको बी उत्तर करना है, आंतरिक ग्राउलर। हाँ, अगर आर्मेचर की शॉर्ट कॉइल जांच कैसे करेंगे ऐसे पूछ लेना, तब आपको सी करना है, ठीक है। अब देखो कुछ तो थोड़ा बहुत तो चेंज कर ही सकता है ना वो, तो उसे याद रख लीजिए। एक इंसुलेटर आया था, पूरी तरह से तो बच्चे को याद नहीं है, ये इंसुलेटर अगर आया होगा तो देखो इसको बोलते हैं सस्पेंशन, क्योंकि जैसा कि आप देख पा रहे हैं इंसुलेटर जो है वो लाइन से काफ़ी डिस्टेंस पे लटक रहा है, लटकते हुए को अपन सस्पेंशन इंसुलेटर बोलते हैं। इसके अलावा एक और भी आता है जिसको सेकल इंसुलेटर बोलते हैं। देखो ये रहा कि इंसुलेटर का नाम क्या है, तो ये पक्का दूसरे वाला ही है, क्योंकि इसी पेज से अगर क्वेश्चन है तो फिर वो ऊपर वाला होता। तो ये जो आया है वो सेकल इंसुलेटर का आ रहा है, दोनों का उत्तर डी डी हो रहा, मतलब डी ऑप्शन इसी का सही है, डी ऑप्शन उसका सही है, और क्वेश्चन दोनों का वही आ रहा है। और उसके बाद में देखो एसी वोल्टेज स्टेबलाइजर के प्रकार पूछे हैं तो सर्वो वोल्टेज स्टेबलाइजर जो है वो एसी के प्रकार में आ जाएगा, उसमें आपको जो है वो क्वेश्चन दिया हुआ वहाँ से मिल जाएगा। देखो ये क्वेश्चन कल जो बच्चे पेपर देकर आए थे ना, उन बच्चों ने हमें सेंड किया है, मैं आपको बता दूं। वैसे तो एग्ज़ाम ऑनलाइन हो रहा है, सीबीटी है, तो पेपर तो दे नहीं रहे साथ में, लेकिन बाहर आने के बाद बच्चों को pdf में से याद आ जाते हैं तो वो हमें बता रहे हैं। आप यदि एग्ज़ाम देकर आए हैं तो ज़रूर हमें बताना कि हाँ जी यही क्वेश्चन थे या कितने क्वेश्चन इनमें से है जो मैच हो रहे हैं। देखो डिस्ट्रीब्यूशन प्रणाली में डिस्ट्रीब्यूटर से सब स्टेशन तक जाने वाली लाइन को क्या बोलते हैं, तो इसको फीडर बोलते हैं, ठीक है। सब स्टेशन से निकलती है और डिस्ट्रीब्यूटर को जाती है, उसको बोलते हैं फीडर। डिस्ट्रीब्यूटर होता है जो आगे बांटता है। सर्विस लाइन होती है जहाँ से लाइन अपन निकालते हैं और उपभोक्ता के घर में जाती है, उसको बोलते हैं सर्विस मैन, ठीक है। यानी फीडर से डिस्ट्रीब्यूटर आता है, डिस्ट्रीब्यूटर से सर्विस लाइन आती है और सर्विस लाइन के बाद आती है सर्विस मेंस। और वो जो इंसुलेटर था वो ये है, आपको थोड़ा सा मैं अधूरा आधा अधूरा सा दिखाई दे रहा है, वैसे तो पूरी स्क्रीन आ नहीं रही होगी क्योंकि वो बच्चे ने फ़ोटो इसी तरह का सेंड किया था। साइकिल इंसुलेटर वाला ये डी उत्तर करना उसका।
और जनरली इसी में से आया है कुल मिलाकर, और मतलब पावर सिस्टम में से भी काफ़ी क्वेश्चन आए हैं, आप इसको भी अच्छे से पढ़ कर जाना। पावर वाला भी ठीक है फोर्थ सेमेस्टर में से। सोलर सेल निर्माण के लिए किस सामग्री का उपयोग करते हैं? तो सोलर सेल सिलिकॉन का होता है, किसी को कोई समस्या नहीं है। और परमाणु ऊर्जा स्टेशन में परमाणु विखंडन के लिए कौन सी ऊर्जा लेते हैं, सॉरी सामग्री कौन सी लेते हैं? तो तीन काम में लेते हैं। एक तो है थोरियम, इसके बाद में होता है प्लूटोनियम और उसके बाद में होता है यूरेनियम। ये तीन सबसे ज़्यादा काम में लेते हैं। वैसे दोस्तों इसमें काफ़ी कुछ पावर सिस्टम में से भी आया है, फोर्थ सेमेस्टर में से ही आया है, तो आप उसको भी ज़रूर पढ़ें। फोटोवोल्टेइक सेल बनाने के लिए सिलिकॉन स्टील ही काम में लेंगे। तो अब फोटोवोल्टेइक सेल हो या सोलर सेल हो, दोनों का आंसर जो है वो लगभग सेम ही है। तो देखो तीन क्वेश्चन यहाँ हो गए, उसके बाद में इंसुलेटर वाले में से था और ये वितरण वाले में से भी है, यानी फोर्थ सेमेस्टर का जो मॉड्यूल सिक्स है ना, इसमें से भी क्वेश्चन काफ़ी आए हैं। ठीक है, ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन उसको भी थोड़ा सा आप अच्छे से और कवरअप कर लेवे। अगर आपका पेपर नहीं हुआ है तो आपके पास समय बहुत है, आप आराम से उस समय में तैयारी कर सकते हैं। और उसके बाद में देखिए, ये तो मैंने शायद पहले भी करवा दिया था आपको, सबमर्सिबल पंप मोटर की रिवाइंडिंग के लिए कौन सा तार लेंगे? तो पीवीसी का वर्ड होता है ना, पीवीसी का इंसुलेशन उस पर चढ़ा हुआ रहता है। ठीक है, और सामान्य जो हमारी मोटरें होती है उनके लिए अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो उनके लिए जो है वो सुपर इनेमल्ड कॉपर वायर जो है वो काम में लेते हैं सबसे ज़्यादा। और उसके बाद में देखो स्लिपरिंग मोटर के लिए स्टार्टर कौन सा काम में लेते हैं, थ्री फेज मोटर में पूछ रहे हैं ना। देखो एसी में कुल चार स्टार्टर होते हैं, है ना। स्लिपरिंग मोटर के लिए उसमें से केवल एक ही स्टार्टर होता है और वो है रोटर रियोस्टेट स्टार्टर, जबकि dual starter, auto transformer starter और स्टार डेल्टा स्टार्टर ये तीनों केज मोटर के स्टार्टर होते हैं, राइट। ठीक है, इसका आपको बी उत्तर करना है इंडक्शन मोटर वाले के लिए। काफ़ी अच्छे क्वेश्चन भी है वैसे तो, देखो आपने अच्छे से तैयारी कर रखी है तो कोई प्रॉब्लम आपको होगी नहीं, फिर भी जो क्वेश्चन आ रहे हैं तो आप उनको थोड़ा ज़्यादा अच्छे से पढ़ कर जाएं ताकि हम एकदम सही करके आएँ। देखो डीसी जनरेटर में प्रेरित ईएमएफ की दिशा ज्ञात करने के लिए कौन सा नियम काम में लेंगे? तो फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल आएगा, इसमें डी उत्तर में है। ठीक है, यहाँ ऑप्शन दिखाई नहीं दे रहा होगा आपको। ठीक है, राइट हैंड रूल आएगा ईएमएफ की दिशा ज्ञात करने के लिए। अच्छा, कुछ बच्चों का ये भी सवाल है कि जो निमी में उत्तर गलत दिए हुए उनका क्या करना है? तो मैं आपको बता दूं, आपको वही ऑप्शन करना है जो निमी में दिया हुआ है, क्योंकि वो निमी वाले ही उत्तर को सही मानेंगे। अगर आप अपनी तरफ से उत्तर करके आओगे तो वो नंबर काट लेंगे, उत्तर को गलत साबित कर देंगे। तो चाहे निमी के असाइनमेंट में गलत लिखा हुआ हो, एक बार आपको वही करना है। हाँ, जब competition exam की तैयारी करो तब आपको थोड़ा सुधार करना होगा, तो वो बता दिया जाएगा। डीसी जनरेटर में ब्रुश किस सामग्री के बनते हैं? तो डीसी जनरेटरों के ब्रुश जो होते हैं वो कार्बन और ग्रेफाइट के होते हैं।
हाँ, बड़े लेवल की अगर डीसी मशीनें हो तो कॉपर का भी होता है, लेकिन देखो कॉपर का यहाँ ऑप्शन नहीं है तो कोई प्रॉब्लम है नहीं। ज़्यादातर कार्बन और ग्रेफाइट के ही होते हैं, क्योंकि ये खुद क्या है, ल्यूब्रिकेंट होते हैं। ल्यूब्रिकेंट का मतलब स्वस्नेहक होते हैं, घर्षण करने से इनके पार्ट्स जो है वो ख़राब नहीं होते हैं। ठीक है, और मैं क्वेश्चन बता देता हूँ आपको जल्दी जल्दी से। पीडब्ल्यूएम का पूरा नाम पूछा है तो पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन होता है। ये आपका इन्वर्टर और यूपीएस वाले चैप्टर में से है। ठीक है, मैंने करवाया हुआ है वैसे तो इन्वर्टर और यूपीएस के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आए थे वही। और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने किस नियम का उपयोग करेंगे, फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल इसका उत्तर दिया हुआ है निमी असाइनमेंट के अनुसार, तो आपको भी वही उत्तर जो है वो सही करना है। देखो जनरली मैंने बताया ना, आपको निमी के अनुसार ही सही मानना है, तो वही आपको ध्यान में रखना है। नेगेटिव फीडबैक का लाभ क्या है? नेगेटिव फीडबैक से क्या है कि जो डिस्टोर्शन यानी विकृति होती है वो कम हो जाती है। हालांकि नेगेटिव फीडबैक देने से दक्षता कम हो जाती है, गेन कम हो जाती है, लेकिन एक तो विकृति कम हो जाती है और एक स्टेबिलिटी बढ़ जाती है, स्थायित्व बहुत आता है, इसलिए हम इसको काम में लेते हैं। नेगेटिव फीडबैक को आज भी काम में लें। सिंगल फेज की एक मोटर दिखाई है आपको और इसका नाम पूछा है। देखो ये कैपेसिटर लगा हुआ है, कोई सेंट्रीफ्यूगल स्विच इसमें है नहीं, सेंट्रीफ्यूगल स्विच नहीं है तो कैपेसिटर को कोई नहीं हटाएगा, इसका मतलब ये परमानेंट कैपेसिटर मोटर है। देखो दोस्तों पिछली बार भी यही मोटर सबसे ज़्यादा बार आई थी, इस बार भी यही आ रही है। लगभग एग्जाम में क्वेश्चन जो है वो इसी तरीके के आ रहे हैं, तो क्यों ना आप इसको अच्छे से पढ़ लें। आगे देखो लिफ्ट में कौन सी मोटर काम में लेंगे? लिफ्ट में डीसी की क्यूमुलेटिव कंपाउंड होती है लिफ्ट और एलिवेटर में। देखो इंग्लिश में एलिवेटर ही लिखा हुआ है ये रहा, ठीक है ना, तो एलिवेटर में क्यूमुलेटिव कंपाउंड मोटर काम में लेते हैं और आपको इसका डी उत्तर सही करना है। जो पेपर में आ रहा है एज इट इज़ वही करना है आपको, ज़्यादा कुछ अलग करने की ज़रूरत आपको है नहीं। थ्री फेज इंडक्शन मोटर में स्लिप गति ज्ञात करने के लिए फॉर्मूला, सॉरी प्रतिशत स्लिप ज्ञात करने के लिए फॉर्मूला, तो प्रतिशत स्लिप के लिए फॉर्मूला होता है सिंक्रोनस गति माइनस रोटर गति बटे सिंक्रोनस गति इंटू सौ। आपका ए ऑप्शन रहा आपके सामने, है ना। तो बस दोस्तों आज इस वीडियो में इतने क्वेश्चन आपको मैं करवा रहा हूँ, बाकी क्वेश्चन वही रिपीट हो रहे हैं लगभग जो आपने पहले तैयारी कर रखी है या पहले मैंने वीडियो डाल रखा है। जैसे ये आया था तो ये ग्रोमेट है, सी उत्तर कर देना। और उसके बाद में वोल्टेज स्टेबलाइजर में इलेक्ट्रॉनिक उपकरण खराब हो गया, किससे टेस्ट करोगे, इसका उत्तर जो है आपका मल्टीमीटर आ जाएगा, मल्टीमीटर सही ऑप्शन रहेगा। इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट है ना, तो मल्टीमीटर से ही जांच होती है। उसके बाद देखो ये मैथमेटिक्स वाला भी बता रहा है बच्चा कि कुछ पूछा था कि साधारण ब्याज है उसमें प्रिंसिपल को कैसे दर्शाते हैं, तो प्रिंसिपल को अपन जो है वो पी से ही दर्शाते हैं ना।
ठीक है, प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल को हिंदी में ब्याज ही बोला जाता है या साधारण ब्याज ही बोलते हैं उसको अपन। तो कुल मिलाकर यही क्वेश्चन थे दोस्तों जो सिंपल क्वेश्चन है और आप अच्छे से कर सकते हैं। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये वीडियो अपने दोस्तों को फॉरवर्ड कर दीजिए। आज 10 अगस्त के क्वेश्चन जैसे ही आएंगे उसका भी वीडियो हम आपको प्रोवाइड करवा देंगे। सो आप न्यूज़ नोटिफिकेशन चैनल ऑन रखें, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस रखें, आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाएगा।